एक बार कुछ कौवों की आपस में खाने की एक चीज़ को लेकर फाइट हो जाती है। फाइट के दौरान एक कागा कौवा छत की मुंडेर से आँगन में रखे सफ़ेद कलर के डब्बे में गिर जाता है और पूरी तरह सफ़ेद रंग में रंग जाता है। रंग लगने की वजह से उसे ठंड लग जाती है। कांपता हुआ वो धूप सेकने लगता है। कुछ देर बाद उसकी ठंड उड़ती है, तब तक वो पूरी तरह सफ़ेद हो चुका होता है, पर शरारती कागा के दिमाग में आता है।
क्यों ना मैं किसी ऐसी जगह चला जाऊँ जहाँ कोई मुझे नहीं जानता हो कि मैं कलर में गिरकर सफेद हुआ हूँ।
और वो उड़ता हुआ जंगल में पहुँच जाता है। जंगल में जाते ही उसकी मुलाकात एक कोयल से होती है, जो उसे सफ़ेद देख पूछती है तो वो कहता है,
मैं सफेद ही पैदा हुआ था।
क्या फ़ायदा? आवाज़ तो तुम्हारी फिर भी वैसे ही फटी है। अगर सफ़ेद पैदा हुए तो आवाज़ भी तो मीठी होनी चाहिए थी।
बात तो इसकी सही है, क्या करें? कोयल, तुम मेरे बड़े बड़े पंख के अंदर छिपकर बैठना। मैं जब भी किसी से बात करूँ, जवाब तुम देना, लोग समझेंगे मैं बोल रहा हूँ। इससे मेरी आवाज़ भी मीठी हो जाएगी।
<laughs> मैं ऐसा क्यों करूँगी?
अगर नहीं करोगी तो समझ लेना, तुम कोयल जो अपने अंडे चुपचाप हम कौओं के घोंसले में रख जाती हो और जितने अंडे रखती हो उतने हम कौए के अंडे घोंसले से नीचे फेंक देती हो, जिसे हम कौए हमारे अपने अंडे समझकर रखते हैं, और तुम कोयल के बच्चे बड़े होते ही उड़ जाते हैं। अगर मेरी बात नहीं मानी तो ये बात मैं हमारी पूरे कौए प्रजाति को बता दूँगा। उसके बाद हम सभी कौए तुम कोयलों के सारे अंडे फेंक देंगे। तुम्हारी प्रजाति हमेशा के लिए इस धरती से खत्म हो जाएगी।
आ, ये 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 तुम्हें कैसे पता?
मैं शहर में जिस घर की छत पर रहता था, वहाँ के बच्चे को उसके स्कूल की पढ़ाई करते हुए लेसन में सुना था। तब मुझे भी पता चला तुम कोयलों की चालाकी। अब अगर अपनी प्रजाति खत्म नहीं करना चाहती हो तो मेरी बात मान ले।
कोयल उसकी बात मानने को मजबूर हो जाती है। अब कौवा उसे अपने बड़े बड़े पंख जिसमें कोयल को छुपा लेता है और जंगल में अपनी चोंच हिलाता है तो कोयल गाती है। उसकी आवाज़ सुनकर जंगल के बाकी कौवे इकट्ठे हो जाते हैं। सभी सरप्राइज़ होते हैं।
अरे ये तो दिखने में हम कौवे जैसा है, फिर इतना मीठा कैसे गा रहा है? भाई, तुम कौवे ही हो ना हमारी तरह?
हाँ, फिर तुम इतने सफेद कैसे? मेरे गुरु ने मेरी सेवा से खुश होकर मुझे आशीर्वाद दिया है और कहा है, जो भी तुम्हारी सेवा करेगा ये आशीर्वाद तुम उसे दे सकते हो।
तब तो तुम हमें भी सफेद और मीठा बोलने वाला कौवा बना सकते हो।
तुम्हें क्या किसी को भी सफेद कलर और मीठा बोलने वाला बना सकता हूँ, पर पहले मैं तुम्हारी सेवा से खुश तो हूँ। मैंने तो अपने गुरु की हर तरह से सेवा की थी। हमें भी बताओ, हम तुम्हारी सेवा करेंगे। तुमने सुना ना, रामचंद्र कह गए सिया से, ऐसा कलयुग आएगा, हंस चुगेगा दाना तिनका, कौवा मोती खाएगा। तो मेरे लिए खाने के लिए तुम मोती लेकर आओ।
पर हम मोती कहाँ से लाएं?
तालाब किनारे जाओ, हंस बगलों से रिक्वेस्ट करो। अरे किसी की सेवा इतनी आसानी से थोड़ी होती है।
कागा, अगर वे सेवा कर देंगे तो तुम उन्हें सफेद कैसे करोगे?
अव्वल, मैं तो उनकी सेवा से खुश ही नहीं होऊंगा। उनकी हर सेवा में कोई ना कोई कमी निकालूंगा। अगर फिर भी वे बहुत जबरदस्ती करेंगे तो उन्हें भी मैं मेरी तरह सफेद रंग से रंग दूंगा।
ओ, इसका मतलब तुम भी सफेद कलर से रंगे हो और मुझे कह रहे थे पैदाइशी सफेद हो। एक कमजोरी तो तुमने बता दी, अब दूसरी कमजोरी मीठी जबान का क्या करेगा, ये भी पूछ लेती हूँ। और मीठी बोली का क्या करोगे?
कह दूंगा तुम लोगों ने मेरी अधूरी सेवा की है, इसलिए आशीर्वाद आधा लगा है। सफेद तो हो गए पर मीठी बोली नहीं मिली।
कितना चालाक है ये।
कुछ ही देर में सभी उसके लिए मोती लेकर आते हैं। कौवा बड़े ही मजे से मोती खाता है। ये देख कोयल को भी भूख लगती है। वो धीरे से उसे कहती है,
कागा, मुझे भी भूख लगी है।
रुक, मेरा पेट भर जाएगा तब बचा हुआ खा लेना।
और नहीं बचा तो?
तो भूखा रहना, वरना तेरी प्रजाति। अरे मेरे कौवे भक्तों, खाना हो गया, अब जाओ मेरे पीने के लिए शेरनी का दूध लेकर आओ।
अरे शेरनी का दूध कैसे ला सकते हैं? शेरनी के सामने जाते ही वो हम चार छह को एक ही पंजे में झपट कर अपने जबड़े में डाल लेगी।
कुछ बड़ा पाने के लिए सेवा भी बड़ी बड़ी करनी पड़ती है। अब क्या मैं तुमसे पीने के लिए चुल्लू भर पानी मंगवाऊंगा और इतना बड़ा आशीर्वाद दे दूंगा?
और सारे कौवे शेर राजा के पास पहुंचते हैं और शेरनी के दूध की रिक्वेस्ट करते हैं। सुनकर शेर दहाड़ता है।
तुम कौवों की इतनी हिम्मत, कांव कांव करते करते अब क्या शेरनी का दूध पीकर पूरे जंगल में दहाड़ना चाहते हो? सुनकर वो सारी बात बताते हैं तो शेर कहता है, सफेद और मीठा बोलने का आशीर्वाद देने वाला सफेद कौवा, चलो मैं भी उस कौवे से मिलना चाहता हूँ। और उनके साथ शेर शेरनी भी कौवे के पास आते हैं। उन्हें आते देख कौवा और उसमें छिपी कोयल डर जाते हैं।
लगता है शेर को गुस्सा आ गया है, उड़ने के लिए तैयार रहना।
यार बरसों से हम भी अपना पीला रंग देख देख कर बोर हो गए हैं। मैं भी चाहता हूँ मैं शेर और मेरी शेरनी सफेद सफेद गोरे गोरे हो जाए।
हाँ, अगर ऐसी सेवा करने से सफेद हो सकते हैं तो चलो हम भी आज से तुम्हारी सेवा करेंगे।
सुनकर जहां डरा हुआ कौवा खुश हो जाता है, वहीं अंदर छुपी कोयल टेंशन में आ जाती है। अब पूरे जंगल में कौवों का राज हो जाता है। सारे कौवे अपनी मर्जी से जीने लगते हैं। सफेद कौवे के लिए शेर शेरनी शिकार करके लाते हैं, जिस पर सारे कौवे पार्टी मनाते हैं, जबकि उसके अंदर छुपी कोयल सबके सामने आ नहीं सकती। ऐसा कई दिनों तक चलता है तो भूख से कोयल की हालत खराब हो जाती है। वो सोचती है,
इस तरह तो मैं मर जाऊंगी, तो क्यों ना मैं इन लोगों को सारी सच्चाई बता दूं। खाना नहीं मिला, पानी तो पिला दो, पेट भर लूं।
ठीक है, जा जल्दी से पानी पी कर आ।
कोयल तालाब की तरफ उड़ जाती है और कुछ ही देर में पानी पीकर वापस आ जाती है। कुछ ही देर में बाकी जानवर भी आ जाते हैं।
कागा गुरुजी, इतने दिन सेवा करते हो गए, अब एक आध को तो सफेद करने का मंत्र बताओ।
वो वो बताऊंगा बताऊंगा, इतने दिनों से कह रहे हो, बताऊंगा बताऊंगा।
हाँ, अभी बताओ, बहुत सेवा करवा ली तुमने।
अरे नहीं, अभी तो तुम लोगों ने टेन परसेंट सेवा भी नहीं की है। वो ऐसा है कि
अरे तुम्हारी आवाज तो बिल्कुल हमारी जैसी है।
हाँ, वो वो तो सर्दी की वजह से आवाज खराब हो गई है।
ये झूठ बोल रहा है, सबूत ये देखो।
शेर के पंजे में दबा घबराया कागा सारी सच्चाई बताता हुआ माफी मांगता है, पर शेर उसे बाकी कौवों के हवाले कर देता है।
अपनी जात बिरादरी के जिन कौवों को तुमने बेवकूफ़ बनाया, वो ही तुम्हारा इंसाफ करेंगे। सुनते ही बाकी कौवे उस पर टूट पड़ते हैं और चोंच मार मार कर घायल कर देते हैं। कौवा माफ़ी माँगता है तो वो कहते हैं।
हम तुम्हें इस शर्त पर माफ़ कर सकते हैं कि आज के बाद तुम सारे कौओं की उतने दिन सेवा करोगे जितने दिन हमने तुम्हारी सेवा की है। हाँ हाँ ज़रूर करूँगा। आज मुझे ये सबक मिल गया है कि झूठी की ज़िंदगी कितनी भी खुशहाल सही, पर बहुत छोटी होती है।